आज हम जो achar बना रहे हैं वो मात्र पंद्रह मिनट में बनकर तैयार हो जाएगा। जिन्हें achar बनाना बिल्कुल भी नहीं आता है वो भी ये achar बिल्कुल आसानी से बना लेंगे। न ही कोई चाशनी बनाने का झंझट है और न ही धूप में रखने का कोई टेंशन। और achar ऐसा बनेगा कि एक साल तो क्या सालों साल तक ख़राब नहीं होगा। जब भी आपका दिल करे तुरंत में आप इस achar को बनाकर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। टेस्ट भी इतना बढ़िया कि कोई कहेगा ही नहीं कि ये मात्र पंद्रह मिनट में बनकर तैयार हुआ है। Hello friends, welcome to Anupam Aahar. Video पसंद आए तो लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए बनाते हैं नींबू का झटपट तैयार होने वाला achar. तो achar बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा किलो नींबू ले लिए हैं और नींबू को अच्छे से धो लिया है और फिर पोंछ लिया है। अब हम नींबू के पीसेस कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर नींबू के चार पीसेस कर रही हूँ। यदि आप चाहें तो नींबू के छोटे-छोटे पीसेस भी कर सकते हैं। बस नींबू लेते टाइम आपको इस बात का ध्यान रखना है कि नींबू ख़राब ना हो और दागी ना हो। यहाँ पे साफ़ सुथरे अच्छे नींबू का ही इस्तेमाल करना है। ख़राब या दागी नींबू लेंगे तो उससे achar जल्दी ख़राब हो जाता है। बस इसी तरह से सारे नींबुओं के पीसेस हम कट कर लेते हैं। पीसेस कट करने के बाद इन नींबुओं के अब बीज निकाल देते हैं। जितने भी बीज आपको दिखाई दे रहे हैं और आप निकाल सकते हैं, सारे बीज निकाल कर अलग कर दें नींबुओं के। nimbu ka achar हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। ये हमारे डाइजेशन को ठीक रखता है और इसमें विटामिन सी भी पाया जाता है, तो खाने की प्लेट में थोड़ा सा nimbu ka achar ज़रूर लेना चाहिए। तो इस तरह से सारे नींबुओं के बीज हमने निकाल कर अलग कर दिए हैं। अब एक कुकर ले लिया है और उसे गर्म करने रख दिया है। इसमें डाल देते हैं एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। मैं यहाँ पे सरसों का तेल ले रही हूँ, आप कोई और तेल भी ले सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल का टेस्ट achar में बहुत बढ़िया आता है। अब नींबू को कुकर में डाल देते हैं। अब इसे एक दो बार थोड़ा सा अच्छे से हिला लेते हैं ताकि पूरा ऑयल नींबुओं पर अच्छे से लग जाए, ताकि बिल्कुल भी नींबू जले नहीं। ऑयल लगने के बाद नींबू जलेंगे नहीं। आप कुकर का ढक्कन बंद कर देते हैं और दो सीटी लगवा लेते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रहे कि सीटी लगवाने के लिए हमें गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है ताकि नींबू बिल्कुल भी जले नहीं। दो सीटी लगने के बाद सीटी की हवा अपने आप निकल जाने दीजिए। तो यहाँ पे मैंने दो सीटियाँ लगवा ली है और हवा अच्छे से निकल गई है। तो देख लेते हैं नींबू किस तरह से गले हैं। तो ये देखिए नींबू बहुत अच्छे से गल गए हैं और बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। बस अब इसका achar हम बनाएंगे फटाफट से। फ्रेंड्स, इस achar को बनाने में ना बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, बस बातों ही बातों में मिनटों में achar बनकर तैयार हो जाता है। तो आप achar बनाने के लिए गैस पर एक कढ़ाई गरम करने रख दी है, उसमें ये गले हुए नींबू डाल देते हैं हम।
अब इसमें डाल देंगे हम 250 ग्राम चीनी। यहाँ पे आधा किलो नींबू लिए थे तो 250 ग्राम चीनी डाल रही हूँ। यदि आप एक किलो नींबू लें तो उसमें आधा किलो चीनी डालें, मतलब नींबू की क्वांटिटी के हिसाब से आप चीनी कम या ज़्यादा एडजस्ट कर लें। चीनी को अच्छे से नींबू के साथ हल्के हल्के हाथों से मिक्स करें क्योंकि नींबू काफ़ी हमारे गले हुए हैं। अब इसमें डाल देते हैं दो लौंग, 10 से 12 काली मिर्च और एक दालचीनी का टुकड़ा डाल देते हैं। ये गरम मसाले ऑप्शनल है, लेकिन इनका टेस्ट achar में बहुत बढ़िया आता है और achar को ख़राब होने से भी बचाता है। अब इसमें डाल देते हैं दो चम्मच सेंधा नमक। यहाँ पे मैं सेंधा नमक डाल रही हूँ, आप चाहें तो वाइट नमक भी डाल सकते हैं, लेकिन सेंधा नमक डालने से ये व्रत में भी खाया जा सकता है। और एक छोटा चम्मच डाल रहे हैं लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर से achar का कलर भी बहुत बढ़िया आएगा और achar काफ़ी चटपटा अच्छा बनेगा। एक चम्मच डाल देते हैं इसमें अजवाइन और दो चुटकी के करीब डाल देते हैं इसमें हींग। हींग आप achar में ज़रूर डालिए, हींग भी achar को ख़राब होने से बचाता है। अब हल्के हल्के हाथों से सभी चीज़ों को नींबू के साथ अच्छे से मिक्स कर दें। फ्रेंड्स, ये achar बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, एक साल तो क्या कई सालों तक ख़राब नहीं होगा। लेकिन बस achar बनाने में जो छोटी-छोटी बातें हैं ना, वो बताई हैं मैंने बीच-बीच में जो आपको टिप्स दी हैं, उनको अगर आप ध्यान रखें तो achar सालों साल तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, जो का तो रखा रहेगा। और यहाँ पे अब हमें नींबू को ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि नींबू तो हमारे पहले से ही गले हुए हैं। तो अगर हम इसे ज़्यादा पकाएंगे तो नींबू का छिलका कड़क हो जाएगा और achar बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। हमें नहीं यहाँ पे कोई चाशनी बनाना है, एक तार की या दो तार की कुछ भी नहीं बनाना है। सिर्फ यहाँ पे जो चाशनी है वो चिपचिपी होनी चाहिए, शहद की तरह बिल्कुल। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए इस तरह से बस चाशनी थोड़ी सी चिपचिपी होनी चाहिए, बस इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। तीन से चार मिनट में ही बस ये बनकर तैयार हो जाता है। अब यहाँ पर हमें गैस का फ्लेम बंद करना है, achar बनकर रेडी है। अभी यहाँ पे आपको चाशनी पतली लग रही है, लेकिन जैसे जैसे ठंडी होगी तो ये चाशनी बिल्कुल गाढ़ी हो जाएगी। इसे ज़्यादा पकाएंगे तो achar बिल्कुल सूखा सूखा सा बनेगा। Achar को स्टोर करने में आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि आप इसे कांच की बर्नी में ही स्टोर करें और किसी में भी ना करें। और जब भी achar निकालें तो जो चम्मच इस्तेमाल करें वो भी बिल्कुल सूखा हो। बस इन छोटी-छोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आपका बना हुआ achar कभी भी ख़राब नहीं होगा, सालों साल तक जो का तो बना रहेगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये नींबू के achar की वीडियो पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत पसंद आएगी। आज के लिए इतना ही, जल्दी फिर मिलेंगे कोई अच्छी नई रेसिपी के साथ।